होंगे। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग next, that is called your third type of temporary mould casting, that is called your CO2 moulding. अब देखो CO2 molding में ना ऐसा नहीं होता है कि आपने क्या करा भाई, मोल्टन मेटल को लिया और मोल्टन मेटल को यहाँ पे आपने पोर करा, नहीं, ऐसा यहाँ पे नहीं होता। यहाँ बेसिकली ना mold को स्ट्रेंथ करने का एक तरीका होता है, समझ लो ना। CO2 gas को पास करा के mold को हार्ड बनाया जाता है, स्ट्रेंथ बनाया जाता है, ठीक है, तो वो आपका होता है। तो यहाँ पे इस चीज़ का ध्यान रखना कि यहाँ पे ऐसा मोल्टन मेटल डाल के कास्ट कर रहे हैं ऐसा कुछ भी नहीं होता। बेसिकली यहाँ पे mold बनाने का एक तरीका होता है, CO2 mold जिसको कहा जाता है। अब देखते हैं कि इसमें होता क्या है। तो my dear student, इसमें देखना फिगर से समझना, फिगर से ही इसको मैं भी आपको लोगों को समझाऊंगा। तो सबसे पहले क्या किया जाता है, जो भी पहले तो हम लोग यहाँ पे मेटालिक लेंगे पैटर्न। मैं पैटर्न किसका ले रहा हूँ, मेटालिक पैटर्न ले रहा हूँ। तो यानी कि मान लो आपने यहाँ पे क्या करा, जो पैटर्न हम लोग ले रहे हैं ना, ठीक है, पैटर्न देखो यहाँ पे पैटर्न जो लिया गया है ना, पैटर्न यहाँ पे है, पैटर्न है, ये जो आप देख रहे हो ना इस तरह से बनाया गया ऐसा कुछ। तो this is your pattern, ये मेरा क्या है, this is your pattern, यही मेरा पैटर्न है, ओके, ये मेरा पैटर्न है। तो पैटर्न हम लोग क्या लेंगे, मेटालिक लेंगे, ठीक है, मेटालिक पैटर्न लिए, ठीक है। Mold बनाने, किस क्या बनाने के लिए, mold बनाने के लिए, उससे हम लोग क्या बनाएंगे, mold बनाएंगे, ठीक है। अब देखो हम लोग लिए पैटर्न, मेटालिक पैटर्न mold बनाने के लिए। अब उसमें हम लोग क्या डाल देते हैं, उसके अंदर हम लोग डालते हैं molding sand. अब molding sand में ना हम लोग मिलाते हैं सो, सोडियम silicate भी, जो बेसिकली बाइंडर का काम करेगा। जब वो CO2 से मिल जाता है ना तो बाइंडर का काम करता है और उसको ज़्यादा स्ट्रेंथ मेरा mold को बनाता है। तो मैं यहाँ पे क्या करा, सबसे पहले मैं बैक थोड़ा जाता हूँ, ठीक है, एकदम स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को बताता हूँ ताकि आप लोग को समझ में पूरी तरह से आ जाएगा। सबसे पहले my dear student यहाँ पे मैंने ये करा, हाईलाइट होने दो, ओके, मैंने सबसे पहले पैटर्न लिया। पैटर्न किसका लेंगे, मान लो मेटालिक का पैटर्न मैंने ले लिया, ठीक है, जिससे मुझे mold बनाना, ओके। अब mold बनाने के बाद उसके अंदर मुझे क्या डालना पड़ेगा, आपका molding sand. तो उसके अंदर मैंने molding sand डाला। अब molding sand जो डाला ना, उसमें हम लोग मिलाते हैं क्या, सोडियम silicate. क्या मिलाते हैं, sodium silicate, S N A two S I O three, ये मेरा होता है सोडियम silicate का केमिकल फॉर्मूला नेम। अब इसको हम लोग मिलाते हैं, ठीक है, इसमें हम लोग मिलाते हैं तो बेसिकली किसके साथ मिलाया जाता है, सैंड के साथ। इसलिए देखो यहाँ पे कहा गया है that CO2 mould casting, एक सेकंड यहाँ पे आगे आपको मिलेगा, ठीक है, तो मैं आपको बता रहा हूं। तो सैंड के साथ क्या मिलाते हैं हम लोग, सैंड के साथ मिलाते हैं sodium silicate. Sodium silicate binder का काम करेगा, कैसे करेगा बाद में समझाएंगे, ठीक है। तो मैं क्या करा भाई, सबसे पहले पैटर्न बनाया मेटालिक का mold बनाने के लिए, उसमें मैंने molding sand यानी कि सैंड के साथ हम लोग सोडियम silicate को मिला रहे हैं, ठीक है, मिला रहे हैं। मिलाने के बाद हम लोग क्या करेंगे ना, पूरा का पूरा पैटर्न में हल्का हल्का हॉल कर देंगे। देखो यहाँ पे जो रेड कलर का बताया गया ना, सब जगह पे हॉल करा गया, छोटा छोटा हॉल कर देंगे। क्यों हॉल करेंगे, क्योंकि और ये पूरा का पूरा पैटर्न में हॉल होना चाहिए ताकि हर जगह जो है ना वो CO2 gas जाना चाहिए। जैसे क्योंकि जब तक वो CO2 gas नहीं अंदर जाएगा उसके अंदर पैटर्न के अंदर, और पैटर्न के अंदर का जो मटेरियल है ठीक है, सैंड जिसमें silicate भी है, सोडियम silicate है, तो carbon dioxide, carbon dioxide जो गैस जाता है वो सोडियम silicate के साथ रिएक्शन करेगा, तो हर एक पार्ट तक ये जाना चाहिए। तो वहाँ पे मेरा क्या होता है, carbon dioxide CO2 gas sodium silicate के साथ हर जगह पे जाता है, रिएक्ट करता है, और रिएक्ट करने के बाद मेरा वो करता क्या है, रिएक्शन करने के बाद वो एक जेल बनाता है। क्या बनाता है मेरा, सिलिका जेल बनाता है, सोडियम silicate सिलिका जेल बनाता है, जो बेसिकली बाइंडर का काम रहता है, जिसको उसको पकड़े हुए रखता है। समझ आया, जो क्या करता है उसको बाइंडर का काम करता है और उसको पकड़े हुए रखता है, जो पैटर्न के अंदर का molding सैंड में और उसी सैंड में जिसमें सैंड प्लस सोडियम silicate है, उसको मेरा सॉलिड शेप कर देता है, काफी कठोर कर देता है। उसके बाद मैं क्या करूंगा, पैटर्न से mold को बाहर करूंगा। जो आपका पैटर्न हम लोग मेटालिक पैटर्न, मैंने क्या बताया था कि मेटालिक पैटर्न हम लोग लेते हैं, इस तरह से मेटालिक पैटर्न लिए, बड़ा गंदा हुआ फिगर, मेटालिक मैंने इस तरह से पैटर्न लिया, तो मेटालिक पैटर्न के अंदर हम लोग इस तरह करके डाले, क्या डालें, यहाँ पे मैंने सैंड डाला और पड़म sodium silicate N A two S I O three ये मैंने डाला। क्या डाला मैंने, N A two plus N A two S I O three ये मैंने डाला। जैसे ये डाला और उसके बाद मैंने क्या करा, यहाँ पे हॉल कर दिया, हर जगह पे मैंने हॉल कर दिया, हर पैटर्न के पास पे हॉल करके सी ओ टू में पास करा रहा हूँ। क्या कर रहा हूँ, सी ओ टू गैस को पास कर रहा हूँ। तो प्लस यहाँ पे रिएक्ट किया सी ओ टू गैस के साथ, तो ये सब मिलके सैंड आपका सोडियम silicate और carbon di oxide मिलके क्या बनाता है मेरा, बनाता है सिलिका जेल, सिलिका जेल बनाता है, जो बेसिकली बाइंड कर, काम कैसा करता है, बाइंडर की तरह उसको पकड़ देता है, सॉलिड शेप में ले आता है। और सॉलिड शेप में लेने के बाद जो रेड कलर का मैं बनाया हूँ ना पैटर्न, जो मेटालिक पैटर्न है, उसको तोड़ देते हैं। तोड़ने के बाद अंदर का जो सैंड है, जो सैंड प्लस सोडियम silicate है, जो आपके carbon di oxide पास करने के बाद सॉलिड हो गया, वो मेरा बाहर आ जाता है। वो क्या हो जाता है, मेरा बाहर आ जाएगा। तो वही मेरा सैंड जो mold है, उस mold को फिर हम लोग क्या करेंगे, एक बॉक्स के अंदर रख देंगे, एक बॉक्स के अंदर रख देंगे, ठीक है, और उससे मेरा कैविटी बन जाएगा। फिर उसमें मोल्टन मेटल डाल के उससे फाइनल प्रोडक्ट मिलेगा। तो ये उसके बाद जो ये सैंड मैंने लिया ना, इस सैंड को फिर ब्रेक डाउन करेंगे। जिस बॉक्स के अंदर सैंड डाला और वो जो मैंने इस तरह से स्टार टाइप से मैंने बनाया, जो किसका बनाया था, सैंड प्लस सोडियम silicate का जो मैंने mold बनाया, उसके अंदर डाला, फिर इसको निकालेंगे, कैविटी बन जाएगा, मोल्टन मेटल डालेंगे और उस फाइनल प्रोडक्ट को निकालने के लिए फिर mold बॉक्स के अंदर जो डाला था उसको ब्रेक डाउन करेंगे। समझ आया? तो इसीलिए ये भी मेरा किस में आ जाता है, टेम्पोररी mold में भी आ जाता है, ठीक है। ये चीज़ आपका हो गया। और यहाँ देखो, देखो सब चीज़ समझा गया, दस तरह का फिगर लाए हैं ताकि दस तरीके से आप लोग समझो। यहाँ देखो पूरा का पूरा देख सकते हो, सोडियम silicate एंड सैंड है, जो कि पैटर्न यहाँ पे देखो लिया गया है, तो उसी तरह का शेप लेने के लिए हर जगह पे ये जाना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखा गया, ठीक है। इस तरह भी देखो अंदर में पैटर्न लिया गया और ऊपर में सोडियम silicate और सैंड है, ठीक है, सोडियम silicate और सैंड है, जिसमें carbon di oxide को यहाँ पे पास करा रहे हैं। या फिर ये तो ये भी एक तरीका है। जैसे यहाँ पे देखो सिंगल प्रोब का यूज़ किया, सिंगल प्रोब मतलब ये एक तरह से छेद करा गया जिसके थ्रू मेरा Carbon di oxide आएगा। और ये देखो आपका कोर बॉक्स दिया गया है, है ना, और ये आपका पूरा का पूरा क्या है, आपका पैटर्न, अ, जो molding सैंड है उसमें डाला जा रहा है। molding सैंड में ये सैंड पूरी तरह से जो मेरा CO2 gas पर रख रहा है। या फिर देख सकते हो यहाँ पे ढेर सारे यहाँ पे, अ, क्या किया गया है, आपका यूज़ किया गया प्रोब का, यानी कि ज़्यादा ज़्यादा जगहों से मेरा डाला गया। जब मेरा कास्ट प्रोडक्ट बड़ा रहेगा तब हम लोग ढेर सारे यूज़ करते हैं हॉल, जिसके थ्रू मेरा Carbon di oxide गैस यहाँ से पास करके आएगा, molding मटेरियल के हर एक जगह तक पहुँचेगा। समझ आया? या फिर एयर वेंट भी हम लोग यहाँ से देते हैं, इसके थ्रू भी जा सकता है ताकि इधर से आए और यहाँ पे गैस डिफेक्ट ना हो, उसके लिए यहाँ पे एयर वेंट बनाया गया है ताकि यहाँ से मेरा एयर वगैरह जो है ना वो बाहर आ जाए। इधर से मेरा CO2 gas तो जा ही रहा है, ठीक है। तो ये हर एक तरीका होता है। तो यहाँ से आप समझे कि बेसिकली क्या होता है, mold को स्ट्रेंथ बनाने के लिए हम लोग CO2 gas को पास करते हैं, जो बेसिकली आपके किसके साथ रिएक्शन करता है, सोडियम सिलिकेट के साथ रिएक्शन करके सिलिका जेल बाइंडर की तरह बिहेव करता है, जो कि सॉलिड बना देता है मेरे mold को। तो यहाँ से ये चीज़ को आप लोग समझ गए होंगे। चलिए आगे बढ़ा जाए। नेक्स्ट मैं सभी चीज़ को मिटा देता हूँ और इसका कुछ पॉइंट मैं बता देता हूँ फटाफट, ठीक है। इसलिए यहाँ पे सोडियम silicate बाइंडर का काम कहा गया। बाइंडर कम का, का काम करेगा जब वो Carbon di oxide के साथ रिएक्शन करेगा। अच्छा, यहाँ पे कितना लेते हैं, 2 से लेकर 6% तक हम लोग देते हैं sodium silicate N A two S I O three को, इतना ही लिया जाता है, राइट। चलिए, तो यहाँ पे देखो कहा गया C O two gas pass through small holes, ठीक है से। तो यहाँ पे देखो ये आपका सोडियम silicate है, जैसे Carbon di oxide का रिएक्शन करता है तो सिलिका जेल बनाता है, एस आई ओ टू बनाता है, जो बेसिकली बाइंडर का काम करता है, जो कि ये जो आप पैटर्न देख रहे हो ना, mold देख रहे हो, ये mold को क्या करता है, ठीक है, mold जो पैटर्न के अंदर था उसको पूरा स्ट्रॉन्ग सॉलिड बना देता है। क्या बना देता है, सॉलिड शेप में ले आता है, और plus N A two C O three इधर आ जाता है, ठीक है। तो ये क्या होता है, to increase the strength and hardness of the mould, mould and core, this techniques is use. Core को आपको पता है, कोर सपोर्ट करने के लिए जाता है, जब आपका होलो सेक्शन बनाया जाता है तो उसको सपोर्ट, आपका स्ट्रेंथ देने के लिए, ठीक है, mold को स्ट्रेंथ देने के लिए, हार्डनेस देने के लिए हम लोग इस टेक्निक का यूज़ करते हैं। आप देखें, mould is prepare by adding sodium silicate binder. तो मैंने कहा mold को सोडियम silicate को ऐड करके यहाँ पे दिया जाता है। अच्छा, अगर आपको कितना हार्ड चाहिए, जो आप बना रहे हो mold ना, उसको कितना हार्ड बनाना है वो डिपेंड करता है कि Carbon di oxide गैस आप कितना देर तक पास कर रहे हो। तो यहाँ पे देखो वही चीज़ को कहा गया, CO2 gas will be supply for, uh, to form silica gel, जो सिलिका जेल बनाता है ना, जो बेसिकली बाइंडर का काम करता है, which has high strength and hardness, मैंने बाइंडर का काम किया। और strength of the mould depend on the time of the supply of the CO2 gas. मैंने यही चीज़ बताना चाहा कि जो आपका Mould का स्ट्रेंथ होता है ना वो डिपेंड करता है कि आप कितना टाइम तक CO2 gas को सप्लाई कर रहे हो, पास करा रहे हो। तो उसको ग्राफ से समझते हैं। यहाँ देखो ग्राफ एक तरफ आपको दिखाई दे रहा है स्ट्रेंथ और दूसरा तरफ यहाँ आपको दिखाई दे रहा है कि भाई कितना टाइम तक CO2 gas को पास कर रहे हैं। तो मान लो यहाँ पे टाइम यहाँ से लेकर यहाँ तक का 30 मिनट हुआ, मान लेते हैं इस तरह से, let's suppose example के तौर पे, इसको आप रट मत लेना, ठीक है। मान लेते हैं कि इतना टाइम, कुछ टाइम, कुछ मिनट्स के लिए मैं CO2 gas पास करा, तो ये देखो स्ट्रेंथ जाता है, स्ट्रेंथ जा रहा है, स्ट्रेंथ बढ़ रहा, बढ़ रहा। देखो जैसे जैसे मैं Carbon di oxide बढ़ रहा, मान लो यहाँ पे Carbon di oxide जो है ना वो 2 मिनट तक पास करें या 4 मिनट तक पास करें या 6 मिनट तक पास करें, तो 4 मिनट हुआ इतना स्ट्रेंथ बढ़ा। देखो पहले इतना स्ट्रेंथ था, ये कुछ मान लो 10 स्ट्रेंथ है, फिर यहाँ पे, अ, 20 हो गया, स्ट्रेंथ बढ़ते जा रहा, तो बढ़ते जा रहा, बढ़ते जा रहा, बढ़ते जा रहा, बढ़ते जा रहा। एक पॉइंट जाने के बाद क्या होता है, मेरा स्ट्रेंथ घटने लगता है। तो आप मैक्सिमम जहां तक मेरा मैक्सिमम स्ट्रेंथ मिले, क्योंकि देखो इसके बाद अगर देखोगे इस पॉइंट पे, ठीक है, एक या दो पॉइंट पे, दोनों पॉइंट पे देखो ये स्ट्रेंथ घटा, फिर और घटा, तो स्ट्रेंथ घट रहा। तो मैक्सिमम जहां तक स्ट्रेंथ होगा ना वहां तक हम लोग CO2 gas को मिलाएंगे ताकि मैक्सिमम स्ट्रेंथ मेरा mold का मिल सके। समझ आया कि नहीं? तो ये चीज हो गया। तो टाइम पे डिपेंड करता है कि कितना टाइम तक आप मिलाते हो, तो हर एक मटेरियल का ये डिपेंड करता है, ठीक है। चलिए ये चीज भी आप लोग समझ गए होंगे। तो ये चीज हो जाता है मेरा क्या, CO2 molding, CO2 molding, ठीक है, ओके। अच्छा एक पॉइंट जो था यहाँ पे, यहाँ मैंने बताया ना that, uh, increase the hardness of the mould and core. Mould तो समझ गए, कोर क्यों सर? देखो क्या होता है ना, कोर को मजबूत बनाना इसलिए पड़ता है क्योंकि मोल्टन मेटल, कोर आप जानते हो कि भाई होलो सेक्शन बनाने के लिए, होलो सेक्शन जो बनाते हैं उसमें हम लोग कोर प्रिंट लगाते हैं। कोर प्रिंट मेरा क्या होता है, कोर को पकड़ने का काम आता है। तो कोर कभी-कभी हम लोग क्या करते हैं, हाई स्ट्रेंथ का इसलिए बनाना पड़ता है कि मोल्टन मेटल जब आता है ना तो उसके जो बयोन्सी फोर्स होता है उसको झेल सके, उस लोड को झेल सके, ठीक है। और जब Casting बड़ा होता है ना तब भी दिक्कत होता है कि, कि मेरा कोर टूट ना जाए, तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, आपका CO2 gas molding sand में पास करता है कि कोर जो बनाता है वो भी सैंड का बनाया जाता है, कोर सैंड का बनाया जाता है, ताकि वो मेरा हार्ड और स्ट्रेंथ बने, ताकि वो टूटे ना, मोल्टन मेटल का फ्लो को झेल सके, बयोन्सी फोर्स को झेल सके, राइट। यहां से समझ गए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हम लोग किसके बारे में, that is called your full moulding. अब हम लोग बात करेंगे फुल molding के बारे में। एक सेकंड, यहाँ पे कुछ चीजें छूटा है क्या, एक सेकंड मैं देख लेता हूँ, ठीक है। Prepare adding mould, prepare by adding the sodium, sodium silicate binder, सही है। फिर यहाँ पे आगे लाइन है, यहाँ पे क्या, that CO2 gas will be supplied for sufficient time, यहाँ पे ऐड थोड़ा करना पड़ेगा मुझे, that because it's very important, क्योंकि टाइम इज वेरी इंपॉर्टेंट ना, ठीक है, सफिशियंट टाइम, तो फॉर सफिशियंट टाइम यहाँ से थोड़ा सा मैं क्या करता हूँ ना, इसको मैं नीचे ले आता हूँ, ठीक है, यहाँ मैंने ले आया, ओके, एंड इसको मैं इधर ले जाता हूँ, ओके। Then यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा that supplied for sufficient time, To form silica gel which has high strength and hardness, ठीक है, which is work like a binder for the mould. चलिए आगे बढ़।